यही मॉडल चाहिए, बंदूक का राज, पुलिस के संरक्षण में गोली मार दे। अरे इनकाउंटर मॉडल, बुलडोजर मॉडल, ये सब की बात हो रही थी ना। कानून का राज बिहार में स्थापित है और भाजपा शासित राज्यों में अपराधी राज कायम है। पहले उत्तर प्रदेश अपना प्रदेश संभाले, बिहार की चिंता छोड़ दीजिए, नीतीश तेजस्वी की सरकार है।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप लाइव स्ट्रीम देख रहे हैं। पिछले दिनों देर रात अतीक अहमद और अशरफ की मृत्यु हो गई। इसके बाद बिहार का भी सियासत काफ़ी तेज है। जो महागठबंधन के नेता हैं इस पे सवाल खड़े कर रहे हैं। बात करने के लिए हमारे साथ आरजेडी के प्रवक्ता है मृत्युंजय तिवारी। हत्या हुआ, इस पे क्या कहना है?
देखिए, अब जो लोग UP Model की बात कर रहे थे उनको ये जवाब देना चाहिए, ये कौन सा मॉडल है? बंदूक राज, अपराधी राज नहीं ना इसे कहा जाएगा। कोई भी अपराधी हो, चाहे आतंकवादी हो, उपद्रवी हो, तो कानून बना हुआ है, कानून अपना काम करता है। कानून में सज़ा का प्रावधान है, फांसी का प्रावधान है। लेकिन ये जिस तरह से पुलिस के संरक्षण में, कस्टडी में हत्या की जाती है गोलियों की बौछार से, इसे कौन सा राज कहेंगे बताएं हमारे विरोधी। ये तो पूरी तरह से लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति यूपी में क्या है, ये अपने आप में ये घटना कहानी कह रही है।
अरे तो पर तो लोग तो कहते हैं ना कि बिहार में भी UP Model चाहिए।
भाई हम कह रहे हैं कि, कि यही मॉडल चाहिए, बंदूक का राज, पुलिस के संरक्षण में गोली मार दे, यही ना हम पूछ रहे हैं। कानून का राज स्थापित करना सरकार की, किसी भी सरकार की पहली जिम्मेवारी, जवाबदेही है, इसलिए कानून बना, बनाया गया है। और ये कानून जिस तरह से ध्वस्त कानून व्यवस्था को अपराधियों ने सीधी चुनौती दी उत्तर प्रदेश के पुलिस को, शासन को, प्रशासन को, भाई पुलिस कस्टडी में मारा जा रहा है। वो कौन था, क्या था, नहीं था, उसका सवाल नहीं है। सवाल सबसे बड़ा ये है कि अपराधियों का दुस्साहस देखिए। क्या योगी जी के मॉडल की बात करने वाले लोगों को अब बताना पड़ेगा कि आखिर ये कौन सा मॉडल है।
सत्ता मिल गई है।
यानी गलत हुआ है।
भाई, हम तो कह रहे हैं सीधा सवाल कि कानून बना हुआ है हर चीज़ के लिए।
नहीं, आपके मुताबिक गलत हुआ है,
भाई, हम तो कह रहे हैं अपराधियों का मनोबल किस कदर बढ़ा हुआ है, ये सबसे बड़ा सवालों के घेरे में है। जो लोग कह रहे थे ये तो जंगल राज का प्रतीक है इस तरह की घटना कि कोई अपराधी सीधे तौर पर पुलिस के कस्टडी में कोई है और उसको मार दे रहा है। अब उत्तर प्रदेश की सरकार को इसका जवाब देना पड़ेगा। और हम लोग जो बात कह रहे थे, अरे इनकाउंटर मॉडल, बुलडोजर मॉडल, ये सब की बात हो रही थी ना।
यानी यूपी में जंगल राज की बात कर रहा है।
अब तो ये जो बंदूक और हत्या का मॉडल है, ये मॉडल तो कम से कम किसी भी सरकार में जो कानून व्यवस्था की बात दुहाई लगातार देते हैं और यहाँ बिहार में सवाल खड़े करते हैं, उनको बताना चाहिए कि कानून का राज बिहार में स्थापित है और भाजपा शासित राज्यों में अपराधी राज कायम है।
एक सवाल और रहेगा, बिहार में फिर से जहरीली, कथित तौर पे जहरीली शराब से मौत हुई है, उसके बाद बीजेपी के लोग सवाल खड़े कर रहे हैं कि बिहार में शराबबंदी फेल है,
बीजेपी क्या सवाल खड़े करेगी? बीजेपी बताए कि शराबबंदी कानून ख़त्म कर देना चाहिए। बीजेपी ने भी शपथ लिया था शराबबंदी कानून में।
तो संभल नहीं ना रहा है।
भाई संभल कैसे नहीं रहा है? आप अभी मोतिहारी की जो घटना है उसमें तीन लोगों की जो जानें गई हैं, तीन लोगों का जांच किया जा रहा है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद। उसमें अभी आधिकारिक रूप से ये नहीं आया है जहरीली शराब से मौतें हुई हैं। दस लोगों की जानें गई हैं, वहाँ ग्रामीणों ने उसको आनन फानन में दाह संस्कार कर दिया, अंत्येष्टि कर दी, बिना पुलिस प्रशासन को बताए। उसकी भी जांच हो रही है। ग्यारह लोग अस्पतालों में भर्ती हैं, तीन लोगों की हालत गंभीर है। तो उसमें जो लोग हैं सबसे रिपोर्ट लिया जा रहा है, लेकिन प्रथम दृष्टिया शासन प्रशासन ने त्वरित कार्रवाई की है और जो संदिग्ध हैं उस आधार पर दस लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। और अगर जांच में इस तरह का मामला आता है तो सलाखों के पीछे वो सारे लोग होंगे जो जहरीली शराब बना रहे होंगे, जो बेच रहे होंगे, सारे लोग होंगे सलाखों के पीछे। और यही शासन प्रशासन का सख्ती का, कड़ाई का नतीजा है, आज जहरीली शराब से मौत का मामले में कमी आई है बिहार में। ये है पुलिस प्रशासन का इकबाल। लेकिन अब बीजेपी को तो हर चीज़ में राजनीति करनी है। पहले उत्तर प्रदेश अपना प्रदेश संभाले, बिहार की चिंता छोड़ दीजिए। नीतीश तेजस्वी की सरकार है, यहाँ जो है कोई गड़बड़ करेगा तो वो नहीं बचेगा।
चलिए, आरजेडी के प्रवक्ता थे मृत्युंजय तिवारी, इनका साफ तौर पे कहना है कि कोई भी गड़बड़ नहीं बचेगा, उतना ही नहीं शासन ने साफ तौर पे कहा कि जांच की जा रही है। जो तीन संदिग्ध लोगों के कहा जा रहा है कि कथित तौर पे शराब से मौत हुई है, उनका भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट मांगा जा रहा है, जांच करवाया जा रहा है। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे live cities के साथ।